आज बनाते हैं दो सीक्रेट मसाले मिक्स करके masala rice. ये बहुत झटपट बन जाता है, स्वाद में भी बहुत स्वादिष्ट बनता है और बहुत कम मेहनत में बनके तैयार हो जाता है। KrishnaSneh Kitchen Hindi में मैं स्नेहा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। masala chawal बनाने के लिए हमने कढ़ाई में do chammach tel गरम करके लिया है। उसमें aadha chammach Rai डाल देते हैं, ek chammach jeera डाल देते हैं, एक पिंच हींग डाल देते हैं। राई जीरा अच्छे से तड़कने के बाद एक chammach adrak lahsun का pest डाल देते हैं। इसे अच्छे से भून लेते हैं। दो मीडियम साइज़ के प्याज मैंने लंबे लंबे कट करके लिए हैं, उसे डाल देते हैं। करी पत्ते के पत्ते डाल देते हैं और प्याज को पिंक होने तक भून लेते हैं। प्याज हमारा अच्छे से पिंक होने तक भून चुका है। इसमें एक kata hua tamatar डाल देते हैं। टमाटर को भी हम भून लेते हैं। प्याज टमाटर अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें वेजिटेबल डाल देते हैं। थोड़ा सा kata hua flower डाल देते हैं। एक Kati Hui shimla mirch डाल देते हैं। एक बड़े साइज़ का kata hua आलू डाल देते हैं। पाँच छः कुदरूम मैंने लंबे लंबे कट करके लिए थे, उन्हें डाल देते हैं। एक kata hua गाजर डाल देते हैं और थोड़े से हरे मटर डाल देते हैं। आप इस राइस में आपके पसंद के वेजिटेबल डाल सकते हो। मेरे घर में जो वेजिटेबल अवेलेबल थे वो मैंने डाले हैं। वेजिटेबल को भी हम दो तीन मिनट भून लेते हैं। वेजिटेबल हमारे दो तीन मिनट अच्छे से भून चुके हैं। इसमें डाल देते हैं डेढ़ चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। तीखा आप आपके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। पाव चम्मच haldi powder डाल देते हैं। इसे अच्छे से सब्जियों में मिलाते हैं। haldi powder और लाल मिर्च पाउडर सब्जी में अच्छी तरह से मिल चुके हैं। अब डालते हैं सीक्रेट मसाले। हमने एवरेस्ट का छोले मसाला लिया है। एक चम्मच हम इसमें छोले मसाला डाल देते हैं। आप कौन से भी ब्रांड का ले सकते हो।
और एक chammach pav bhaji masala डाल देते हैं। ये दो मसाले डालने के कारण आपको चावल में तेज़पत्ता, दालचीनी, कोई भी खड़े मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। ये दो मसाले काफ़ी है। अब सारे मसालों को अच्छे से मिलाते हैं और मसालों को भी थोड़ा भून लेते हैं। मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग एक chammach Namak डाल देते हैं। हमने do Cup chawal साफ पानी से धोकर लिया है। आप ये masala chawal बनाने के लिए कौन सा भी चावल यूज़ कर सकते हो। मैंने रोज़ यूज़ करने वाला सिंपल चावल लिया है। आप रेशन का चावल भी यूज़ कर सकते हो। किसी भी चावल में ये masala chawal बहुत स्वादिष्ट बनता है। अब इसे अच्छे से मिलाते हैं और इसे दो मिनट भून लेते हैं। चावल हमारा दो मिनट अच्छे से भून चुका है। सभी मसाले अच्छे से मिक्स भी हो गए हैं। अब इसमें डाल देते हैं अढ़ाई ग्लास पानी। हमने do Cup chawal लिए थे, उसके लिए अढ़ाई ग्लास पानी डाला है। अब फिर से इसे अच्छे से मिलाते हैं और चावल को एक उबाल आने देते हैं। चावल को उबाल आ गया है। अब गैस की फ्लेम हमें धीमी रखनी है और इसके ऊपर ढक्कन रख के इसे धीमी आंच पे पंद्रह मिनट पकने देना है। जब चावल धीमी आंच पे पकता है तो बहुत ही सॉफ्ट बनता है और स्वाद भी उसका बहुत अच्छा आता है। पंद्रह मिनट हो गए हैं, हमने गैस बंद कर लिया है। पाँच से दस मिनट हम इसे रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। दस मिनट के बाद हमने ढक्कन खोला है। आप देख सकते हो कितना अच्छा कलर आ गया है हमारे masala chawal को। ये बहुत ही सॉफ्ट और खिला खिला बना है। आपके पास हरा धनिया हो तो हरा धनिया काटकर आप इसके ऊपर डाल सकते हो। मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला है, आप ज़रूर डालना। अब चावल को करते हैं एक डिश में सर्व। आप देख सकते हो कितना खिला खिला बना है। इस स्वाद में भी बहुत स्वादिष्ट बनता है। आप इस तरह ये दो मसाले मिक्स करके एक बार masala chawal ज़रूर बनाकर देखना, आपको बहुत पसंद आएगा। खाने के लिए तैयार है हमारा masala chawal. रेसिपी पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताना।
चैनल पर नए हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना भी आप भूलना मत। हम फिर मिलेंगे ऐसी ही नई नई रेसिपी के साथ। Thank you.